इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Computer Ka Ful Form क्या होता है, Computer Ka Ful Form Kya Hai. यहाँ पे शायद आपने पहले भी कोई वीडियो देखी होगी या आपने कहीं और पढ़ा होगा, वहाँ पे कुछ और बता रहा है थोड़ा सा, यहाँ पे कुछ और बता रहा है, तो कौन से पे भरोसा करें, कौन सी सही होती है, आइए जानते हैं। देखिए, मैंने जो पढ़ी है और मैंने गूगल से जो रिसर्च करी है, बाकी जो वीडियो देखी है, मोस्टली टाइम जो दिखाया गया है, जो बताया गया है, वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे Computer Ka Ful Form कुछ इस तरीके से होता है: C for common, O for operating, M for machine, P for purposely, U for used for, T for technological, E for educational, R for research. यहाँ पे ये Full Form होती है जो मैंने पढ़ी है और जो मैंने रिसर्च करके निकाली है। अब यहाँ पे ध्यान देने की बात ये है, अगर आपने कोई और वीडियो देखी होगी तो वहाँ पे पी फॉर पर्पसली यहाँ पे कुछ और लिखा होगा, पर्टिकुलरली लिखा होगा, और यहाँ पे टी फॉर टेक्निकल लिखा होगा। देखिए, दोनों का मतलब एक ही है, बस उसके जो वर्ड मीनिंग है अलग हो गए हैं। बाकी आप इस Full Form को यूज़ कर सकते हैं, ये भी गलत नहीं होती है। बाकी अगर आपका कोई टीचर है जानने वाला, आप उससे भी पूछ सकते हैं कि कौन सी Full Form सही होती है। इसके अलावा मैंने कुछ और Full Form दे रखी है Computer की जो काम आती है। अगर आप Computer पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको ये पता होनी चाहिए। यहाँ पे मैंने कई सारी Full Form दे रखी है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।